करोति वाचालं पंगुम लंघयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानंद माधवम। भाषा को अपने मूल रूप में सुरक्षित रखने के लिए कुछ नियमों की आवश्यकता होती है। उन नियमों को ही व्याकरण कहा जाता है। संस्कृत एक देवभाषा है, अतः इस देवभाषा को अपने मूल रूप में सुरक्षित रखने हेतु विभिन्न कालखंडों में विभिन्न व्याकरणों का निर्माण किया गया। वह व्याकरण प्रधान रूप से नौ माने जाते हैं, किंतु उन सभी व्याकरणों में पाणिनि व्याकरण ही सर्वप्रमुख है। पाणिनि व्याकरण की सर्वप्रमुखता का सबसे बड़ा आधार उसका पूर्ण रूप से वेदानुगामी होना है। व्याकरण का लक्ष्य ही होता है वेदों की रक्षा करना, और अपने इस लक्ष्य में पाणिनि व्याकरण पूर्ण रूप से खरा उतरता है। पाणिनि व्याकरण से पहले कुछ व्याकरण ऐसे हुए जो केवल वैदिक शब्दों की सिद्धि करते थे। कुछ व्याकरण ऐसे हुए जो केवल लौकिक शब्दों की सिद्धि करते थे। किंतु पाणिनि व्याकरण की यह सबसे बड़ी विशेषता है कि यह व्याकरण लौकिक एवं वैदिक दोनों ही प्रकार के शब्दों की सिद्धि का सामर्थ्य प्रदान करता है। यदि कोई भी व्यक्ति भली भांति पाणिनि व्याकरण का अभ्यास कर ले तो निश्चित रूप से लौकिक शब्दों की सिद्धि भी कर सकता है एवं वैदिक शब्दों की सिद्धि में भी प्रवीणता प्राप्त कर सकता है। इसीलिए पाणिनि व्याकरण को सर्ववेद पारिषदम हीदम शास्त्रम के रूप में भी कहा गया है। अर्थात यह पाणिनि व्याकरण सर्ववेद साधारण है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि हमारे यहाँ चार वेद स्वीकृत हैं और चारों वेदों के अपने अपने प्रातिशाख्य हैं। प्रातिशाख्य का तात्पर्य होता है वेद में आए हुए शब्दों का साधुत्व करने वाले ग्रंथ। प्रातिशाख्य को हम वेद का व्याकरण कह सकते हैं। अब यहाँ बात यह है कि ऋग्वेद का जो प्रातिशाख्य है, वह केवल ऋग्वेद के शब्दों की सिद्धि करेगा। यजुर्वेद का प्रातिशाख्य केवल यजुर्वेद के शब्दों की सिद्धि करता है। किंतु पाणिनि व्याकरण एक ऐसा अनुपम व्याकरण है जिसके अभ्यास से हम चारों ही वेदों के शब्दों की सिद्धि कर सकते हैं। यह इसकी अपनी एक महती विशेषता है। इसके अतिरिक्त इसमें लाघव मूलिका दृष्टि अपनाई गई है। लाघव मूलिका दृष्टि का तात्पर्य हुआ कि कम शब्दों में ज़्यादा अर्थों को कहने का सामर्थ्य। जैसे अगर हमको समस्त स्वर वर्णों का बोध कराना हो, समस्त व्यंजन वर्णों का बोध कराना हो तो हम केवल अल शब्द का उच्चारण कर देते हैं। अल इस एक शब्द के उच्चारण से ही समस्त स्वर वर्णों का बोध हो जाता है एवं समस्त व्यंजन वर्णों का बोध हो जाता है। इसी प्रकार से केवल स्वर वर्णों का बोध कराना हो तो अच का उच्चारण कर दिया जाता है। तो अच का उच्चारण करने मात्र से समस्त स्वर वर्णों का बोध हो जाता है। इसी प्रकार से केवल व्यंजन वर्णों का ज्ञान करना हो तो केवल हल शब्द का उच्चारण कर देने मात्र से समस्त व्यंजन वर्णों का बोध हो जाता है। यह एक लाघव मूलिका दृष्टि अर्थात कम शब्दों में, बहुत थोड़े शब्दों में बहुत ज़्यादा अर्थ को कहने का सामर्थ्य पाणिनि व्याकरण हमको प्रदान करता है। यह एक इसकी अपनी अलग विशेषता है जो इसको अन्य व्याकरणों से अलग करती है। व्याक, संस्कृत व्याकरण में विशेष रूप से पाणिनि व्याकरण के आचार्यों का यह मानना है कि संसार में जितने शब्द हैं, सभी शब्दों की सिद्धि की जा सकती है। सभी शब्द धातु से उत्पन्न होते हैं। यह एक सिद्धांत है। और आचार्य पाणिनि जी ने धातु पाठ का निर्माण किया। धातु पाठ का निर्माण करके उसमें उन्होंने केवल 2000 धातुओं को पढ़ा है 2000 धातुओं का निर्माण किया है। अगर कोई व्यक्ति इन 2000 धातुओं का भली भांति अभ्यास कर लेता है तो निश्चित रूप से संसार के प्रायः सभी शब्दों की सिद्धि वह कर सकता है। इसके अतिरिक्त कौन शब्द किस लिंग का है, इसके विषय में भी लोगों को बड़ा संशय रहता है। किंतु आचार्य पाणिनि जी के द्वारा रचित जो लिंगानुशासन है, उसका यदि भली भांति अभ्यास कर लिया जाए तो शब्द की जो लिंग विषयक समस्या है, ये शब्द किस लिंग में होगा, इत्यादि समस्याओं का समाधान भी हो जाता है। इसके अतिरिक्त इस व्याकरण की एक अन्य महती विशेषता है, जिसको अनुबंध करण कहा जाता है। अर्थात आचार्य पाणिनि जी ने विभिन्न अनुबंधों को अनु, विभिन्न अनुबंधों का प्रयोग किया है। अनुबंध का तात्पर्य होता है जिसका व्याकरण की प्रक्रिया में तो उपयोग होता है, किंतु फिर उसका व्यवहार में श्रवण नहीं होता। और यह जो अनुबंध की प्रक्रिया है, यह पूर्ण रूप से वेदों का जो स्वर प्रकरण है उसकी अनुगामिनी है। स्वर प्रकरण में इसका उपयोग देखा जाता है। इसीलिए महाभाष्य में आचार्य पतंजलि कहते हैं, सामर्थ्य योगा नहीं किंचिदत्र पश्यामि शास्त्रे यदनर्थकम स्यात्। अर्थात मैं अपनी पूर्ण सामर्थ्य से देख रहा हूँ। आचार्य पतंजलि जी कह रहे हैं मैं कि मैं अपनी पूर्ण सामर्थ्य से देख रहा हूँ और मुझे इस शास्त्र में कुछ भी अनर्थक नहीं दिखाई दे रहा है। अतः पाणिनीयम महाशास्त्रम पद साधुत्व लक्षणम सर्वोपकारकम ग्राह्यम कृत्स्नम त्याज्यम न किंचन। अर्थात यह पाणिनि व्याकरण नामक महाशास्त्र, इसका कार्य पदों की सिद्धि करना है। अतः यह सभी के लिए सर्वोपकारक है, सभी के लिए कल्याणकारक है। इसीलिए हमको इस पाणिनि व्याकरण का अभ्यास करना चाहिए। इसमें जो भी सिद्धांत बताए गए हैं उन सिद्धांतों को भली भांति आत्मसात कर लेना चाहिए।